हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका Agri Mantra यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त संजय विश्वकर्मा। इस वीडियो में हम बात करेंगे IFFCO AGT स्पेशल सीरीज़ के पार्ट नंबर थर्ड के बारे में। इसमें हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस को जानेंगे जो कि आपके आगे आने वाले IFFCO AGT एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इसके अलावा और सारे एग्रीकल्चर एग्ज़ाम के लिए भी ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, तो वीडियो के साथ आखिर तक बने रहिएगा। ये सेशन का पार्ट थर्ड रहेगा सीरीज़ का। अभी तक दो वीडियोस हो चुकी हैं, तो जिन स्टूडेंट्स ने, जिन छात्रों ने पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है, चैनल पर जाके आप एक बार उन सारी वीडियोस को देखिएगा। सारे क्वेश्चन, सारी वीडियो आपके एग्ज़ाम के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस पार्ट में पूछे गए क्वेश्चन से। क्वेश्चन था कोलेस्ट्रम is. ये जो कोलेस्ट्रम होता है इसको खीस के नाम से भी जानते हैं और ये क्या होता है, जब स्टार्टिंग का जो मिल्क निकलता है बच्चे को जन्म देने के बाद गाय या भैंस का, तो उसी को कोलेस्ट्रम या खीस के नाम से जानते हैं। ये स्टार्टिंग का यानी कि फर्स्ट थ्री फोर डेज़ का जो मिल्क होता है वही खीस या कोलेस्ट्रम के नाम से जानता जाना जाता है। इसमें आयरन और प्रोटीन कंटेंट ज़्यादा होता है जो कि उसकी बॉडी को जो है ग्रोथ में हेल्प करता है, तो आपको इसको याद रखना है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है स्टर्लिटी मोजेक ऑफ अरहर। जो स्टर्लिटी मोजेक होता है अरहर का, किससे ट्रांसमिट ट्रांसमिट होता है यानी कि फैलता है। मोजेक मेनली ये वायरस के कारण होता है, तो वायरस जनित जितनी भी बीमारी होती है वो किसी न किसी वेक्टर के माध्यम से फैलती है, तो उस वेक्टर का ही यहाँ पर नाम पूछ रहा है। ईरियोफाइड माइट ये वेक्टर होता है जिसके कारण जो है स्टर्लिटी मोजेक जो कि वायरस की एक डिसीज़ होती है, ये इसके कारण ट्रांसमिट होती है, तो इसको आपको याद रखना है। सेकंड है आयरन इन मिल्क is, यानी कि दूध में जो आयरन है इसका क्या रोल है, पुअर है, रिच है या बैलेंस्ड है। तो कम मात्रा में दूध में आयरन जो है कम मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा विटामिन की बात करते हैं तो विटामिन सी भी जो है दूध में कम मात्रा में पाया जाता है। इन दोनों से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, आपको इसको याद रखना है। इसके अलावा आगे बात करें क्वेश्चन नंबर थर्ड की, the typical hopper burn in rice is caused by. Typical symptom like hopper burn ये किसके कारण होता है या किसकी फीडिंग यानी खाने पत्तियों को अगर खाते हैं तो हॉपर बर्न टाइप के जो सिम्टम दिखते हैं वो किसके कारण, तो ब्राउन प्लांट हॉपर या इसको शॉर्ट में बीपीएच के नाम से भी जानते हैं। ये जो है राइस को काफ़ी नुकसान पहुंचाता है और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है, तो आपको इसको याद रखना है। आगे है सीड रेट ऑफ टोबैको, तंबाकू का बीज दर यहाँ पर पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, एग्जाम में पूछा जाता है ये सीड रेट। तो ढाई से तीन के जी के आसपास जो होती है टोबैको की सीड रेट होती है, तो आप इसको याद रख सकते हैं, एज it is exam में कई बार आया है। ढाई से तीन के जी सीड रेट जो है टोबैको की होती है। इसके अलावा पूछ रहा है विच वन इज़ या आर डे न्यूट्रल क्रॉप, यानी कि इनमें से कोई एक या कोई दो या सभी फसलें जो डे न्यूट्रल हों, प्रकाश निष्प्रभावी हों। तो ग्राउंड नट की बात करेंगे, ये डे न्यूट्रल में आता है, सोयाबीन डे न्यूट्रल में नहीं आता। इसके अलावा ग्रीन ग्राम जो होती है वो भी डे न्यूट्रल में आता है। तो राइट आंसर यहाँ पर होगा बोथ ए एंड सी।
डे न्यूट्रल मतलब जिनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट में लाइट का कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट ज़्यादा रोल नहीं होता है, वे डे न्यूट्रल कहलाते हैं। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं तो sensitive stage for irrigation in mustard, यानी कि सेंसिटिव स्टेज हमें बताना है इरिगेशन की, सिंचाई की सरसों में यानी मस्टर्ड में। तो फ्लोरिंग स्टेज तो सेंसिटिव होती है, इसके अलावा जो सिलिक्वा डेवलपमेंट स्टेज होती है ये भी इंपॉर्टेंट होती है। तो यानी आंसर यहाँ पर जो होगा वो बोथ ए एंड बी दोनों जो है सेंसिटिव स्टेज होती हैं मस्टर्ड में इरिगेशन के लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्जाम के लिए। इसके अलावा आगे बात करें क्वेश्चन नंबर सात की, तो यहाँ पर बात हो रही है एरिस बेटेला, ये साइंटिफिक नेम है किसी एक इंसेक्ट का जो हमको यहाँ पर बताना है। एरिस बेटेला जो है वो स्पॉटेड बॉल बॉम का जो है साइंटिफिक नेम है, ये एग्ज़ाम में आया हुआ है और आपको इसको याद रखना है। एरिस बेटेला स्पॉटेड बॉलवर्म हो गया, American bollworm, pink bollworm, ये जितने भी आपको दिख रहे हैं ये कॉटन को ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं और इनसे जो है एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते हैं, तो कॉटन या इस टॉपिक को आप अच्छे से कवर कर लीजिएगा। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर आठ की बात करते हैं तो small blister like elevation of epidermis, कहने का मतलब ये पूछ रहा है स्मॉल ब्लिस्टर, ब्लिस्टर का मतलब होता है फपोले या फोले, तो इनको पॉस्चूल्स के नाम से भी जानते हैं। जब सेल टिश्यू की डेथ हो जाती है तो उसको नेक्रोसिस के नाम से जानते हैं। स्मट स्मट आप जानते हैं, पाउडरी अपीयरेंस आपको देखने को मिलता है, और स्कैब जो होता है वो स्पॉट में धब्बे टाइप आप इसको बोल सकते हो, स्कैब कहलाता है। पॉस्च्यूल्स यहाँ पर राइट आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम के हिसाब से, तो आपको इसको याद रखना है। इसके अलावा question number nine, Brahma, Cochin and Cornish are breeds of. तो आप सब लोग जानते हैं ब्रह्मा, कोचीन और कॉर्निश ये जो है पोल्ट्री की यानी कि मुर्गी की या हैन की ये ब्रीड्स हैं, एग्जाम में आती हैं, तो आपको इनको याद रखना है। इसके अलावा पूछ रहा है वर्ल्ड ओजोन डे, सोलह अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे के नाम से यानी विश्व खाद्य दिवस के नाम से जानते हैं, तो ये तो आपको याद होगा। सोलह सितंबर जो है राइट आंसर रहेगा वर्ल्ड ओजोन डे के लिए, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा पाँच सितंबर जो होता है उसको वर्ल्ड सॉइल डे के नाम से मनाया जाता है, विश्व मृदा दिवस, तो ये जो है आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह की, तो which crop has lowest S M R. S M R का मतलब होता है सीड मल्टीप्लिकेशन रेशो। अगर मैं सोइल के अंदर एक सीड को जो है इंसर्ट कर रहा हूँ तो उससे कितने सीड या कितने जो है ग्रेन उसमें मल्टीप्लाई होंगे, यही सीड मल्टीप्लिकेशन रेशो होता है। लोएस्ट यानी कि सबसे कम पूछ रहा है, तो पोटैटो का सबसे कम सीड मल्टीप्लिकेशन रेशो होता है वन रेशो फोर, यानी कि एक बीज डालते हैं तो उससे बस चार बीज ही बन पाते हैं। अगर अकॉर्डिंग टू ऑप्शन में अगर हाईएस्ट एस एम आर की बात करूं, पूछे कि सबसे ज़्यादा सीड मल्टीप्लिकेशन रेशो किसका होगा, तो बाजरा का होगा, वो होगा वन रेशो टू हंड्रेड, यानी कि एक अनुपात दो सौ जो है एस एम आर होगा। इसके अलावा कॉटन का जो होता है वो एक अनुपात पचास होता है, पोटैटो का जो एस एम आर होता है वो एक अनुपात चार होता है, और वीट का जो एस एम आर होता है वो एक अनुपात बीस होता है। तो ये जो है आपको याद रखना है, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर आते हैं, तो इस टॉपिक को आपको अच्छे से क्लियर कर लेना है।
इसके अलावा क्वेश्चन नंबर बारह की बात करेंगे, what is that place which is used for feeding of lamb, calves and piglet. उस जगह का नाम बताइए जो कि छोटे बच्चे जो रहते हैं एनिमल्स के, उनको फीडिंग के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन अडल्ट जब वो हो जाते हैं तो उस जगह का उपयोग नहीं करते हैं, उसको क्या कहेंगे? तो उसको क्रीप कहते हैं, क्रीप के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्रीकल्चर के एग्जाम में आया है, एएफओ में आया है, तो आपको इसको याद रखना है। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करते चलें। आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। तो क्राउन क्लीनिंग, क्राउन क्लीनिंग किससे रिलेटेड है? तो ये कोकोनट से रिलेटेड है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन बनता है, आपको इसको याद रखना है। इसके अलावा controlling central centre of cell, यानी कि कंट्रोलिंग सेंटर सेल का कौन कहलाता है? तो न्यूक्लियस को कंट्रोलिंग सेंटर के नाम से जानते हैं। ये भी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्जाम के लिए। इसके अलावा आगे बात करें क्वेश्चन नंबर पंद्रह की, which one is not cross pollinated crop. इस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, सिंपल होते हैं, तो आपको इनको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना है। ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सी फसल क्रॉस पॉलिनेटेड नहीं है, यानी बात सेल्फ पॉलिनेटेड की पर कर रहा है। एप्पल, मेज, मस्टर्ड ये सभी क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप्स में आते हैं। राइस जो है, राइस की बात करेंगे, वीट की बात करेंगे, ओट की बात करेंगे, ये सब जो है वो सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप में आते हैं। तो एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर बनता है। इसके अलावा बात करेंगे ट्राइसेम प्रोग्राम की। तो ट्राइसेम जो प्रोग्राम है वो 1979 में आया था, तो ये आपको याद रखना है। Training for rural youth for self employment, ये इसका पूरा जो है नाम है ट्राइसेम का। 82 में नाबार्ड आया था, आप सबको पता है, 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में नाबार्ड आया। इसके अलावा 1963 में नेशनल कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी N S C, sorry national corporation यानी फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया 1963 में आया। इसके अलावा नेशनल सीड कॉरपोरेशन भी आया 1963 में, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा डायामीटर ऑफ इंजन सिलेंडर, जो इंजन के सिलेंडर का डायामीटर होता है उसको हम बोर के नाम से जानते हैं, ये आपको याद रखना है। हॉर्स पावर उसका पावर होता है इंजन का, ये एग्जाम में अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, आंसर होगा बोर। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 18 की बात करेंगे, लैक्टोज कैन बी प्रिपेयर्ड, यानी लैक्टोज को हम किससे बना सकते हैं, तो ये दूध से इसको हम बना सकते हैं, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 19 है, identify the non essential mineral nutrients in plant, यानी कि नॉन असेंशियल मिनरल है, मिनरल न्यूट्रिएंट्स है, क्लोरीन, कॉपर, जिंक, ये सब इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो क्रोमियम होता है वो नॉन असेंशियल मिनरल में ही आता है, तो आपको इसको याद रखना है। इसके अलावा रनिंग वाटर का जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, यानी कि बहते हुए जल जो मेन फीचर होता है वो मुगल गार्डन का होता है, ये एग्जाम में आया है, तो आपको इसको याद रखना है। बातों बातों में हमने टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस को जान लिया है। अगर आप इस वीडियो का कंप्लीट पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप Agri Mantra के ऑफिशियल एंड्रॉयड एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, या फिर इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो फ्री पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकेंगे।
इसके अलावा हम बात करेंगे क्वेश्चन ऑफ the day के बारे में, जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। राइट आंसर नेक्स्ट पार्ट में हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन है एक्सटेंशन टीचिंग, एक्सटेंशन की जो टीचिंग है वो किस टाइप की होती है, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, पैरेलल या फिर ट्रायंगल। कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। वीडियो के साथ आखिर तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में अच्छे से लगे रहिए। मिलेंगे किसी और वीडियो में नए सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।